Public speaking यानी कि आप जब किसी टॉपिक जिसके बारे में आप पैशनेट हैं, उस टॉपिक के बारे में आप हज़ार लोगों के सामने या फिर सिर्फ दस लोगों के सामने आप जब अपनी बात रखते हैं, कहीं स्टेज पे से या कहीं कैमरा के सामने ऑनलाइन, उसे public speaking कहा जाता है। पर इसमें मैंने एक शब्द का यूज़ किया जिसको कहा जाता है पैशनेट, यानी कि आपका और उस सब्जेक्ट का एक रिश्ता होना चाहिए। आप और वो सब्जेक्ट कहते हैं ना कि मेरे खून में वो सब्जेक्ट है, उस तरीके का आपका रिश्ता होना चाहिए, क्योंकि जब तक वो कनेक्शन आपका सब्जेक्ट के साथ नहीं होगा तब तक आप वो डेडिकेशन और वो एंथुजियाज्म के साथ आप उस टॉपिक को पेश नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं दस ऐसे क्वेश्चंस का आंसर देने वाला हूं जो लोगों ने गूगल के ऊपर सर्च किया है public speaking के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं the most asked questions about public speaking on Google. तो दोस्तों मेरे पास वो दस सवाल आ चुके हैं। So let us dive into the first question which is which is more important, content और delivery? Well I believe content हो या डिलीवरी हो, डिलीवरी यानी कि आप उस कंटेंट को किस तरीके से लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आज public speaking के बारे में बात कर रहा हूं, तो public speaking के बारे में मैं जब आपके साथ बात कर रहा हूं तो अभी मेरा जो डिलीवरी का स्टाइल है और उसके कंपैरिजन में अगर मैंने मेरे कंधे ऐसे फॉरवर्ड कर दिया और मैं ऐसे डिप्रेस्ड होकर बात कर रहा हूँ तो ये मेरा एक दूसरा डिलीवरी का स्टाइल है। तो डिपेंड करता है कि आपका डिलीवरी का स्टाइल कौन सा है। अब क्या इंपॉर्टेंट है आपका कंटेंट या आपका डिलीवरी? वेल, मैं बिलीव करता हूं कि दोनों चीज़ें साथ में चलती है। हाँ, कई बार कोई एक चीज़ दूसरी चीज़ के लिए कंपेंसेट कर सकती है, यानी कि अगर मेरा डिलीवरी काफ़ी दमदार है और उसके सामने मेरा कंटेंट कहीं पे थोड़ा वीक जा रहा है तो वो मेरा डिलीवरी उसको कंपेंसेट कर देगा, उसकी भरपाई कर देगा। पर अगर मेरा डिलीवरी ख़राब है और मेरा कंटेंट भी ख़राब है तो मेरा ओवरऑल प्रेजेंटेशन ख़राब हो जाएगा। उसके साथ साथ ही इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा कंटेंट एकदम ख़राब हो पर डिलीवरी तगड़ा हो तो भी चीज़ मैनेज हो जाएगी, नहीं, दोनों चीज़ें अच्छी होनी ही चाहिए। हाँ, कहीं पे अगर आपका उन्नीस बीस रह जाता है तो आपका एक फैक्टर दूसरे फैक्टर को कॉम्पेंसेट कर सकता है, अदरवाइज आपका कंटेंट और आपका delivery it goes hand in hand, वो साथ में ही जाते हैं। दोनों चीज़ों पे आपको इक्वली फोकस करना ही पड़ेगा। So this is the first answer. Let us dive into the second question. Second question is how can I be better at speaking impromptu? Impromptu यानी कि you know आप कहीं शादी पे गए हैं और आपको कहा गया कि आप you know दूल्हे या दुल्हन के बारे में आप कुछ बताइए, या फिर आप किसी की बर्थडे पे गए हैं और आपको कहा गया कि आप बर्थडे जिसका है उसके बारे में कुछ कहिए स्टेज पे से, या फिर ऐसी कोई भी ओकेशन, एनिवर्सरी या कहीं भी ओकेशन पे आपको का कहने को कुछ कहा गया और आपका तैयारी नहीं था उस टाइम पे, आप तो जब उस फंक्शन में गए थे तब आपको पता नहीं था कि आपको कुछ कहने के लिए कहा जाएगा। तो ऐसे इम्प्रॉम्प्टू स्पीचेस के लिए आप कैसे तैयार रहेंगे? ज़रूरी नहीं है कि ऐसे कोई सोशल ओकेशंस में ही हो, आप कहीं पे एक फॉर्मल गैदरिंग में गए हो तब भी आपको कुछ बोलने के लिए कहा जा सकता है, आपके ऑफिस में या फिर आपके कंपनी के कोई गैदरिंग में।
तो मेरे लिए एक रूल है जिसको मैं कहता हूँ L O R E, lore rule. Lore का एक फुल फॉर्म है, L stands for listen, O stands for observe, R stands for read and E stands for evaluate. ये चार चीज़ें। सबसे पहला लिसन, यानी कि आपको है ना कान खुले रखने हैं। आप जब भी रास्ते से जा रहे हैं तब आपको कान अपने खुले रखने हैं, you know चीज़ आपके आसपास क्या चीज़ें हो रही है। आप जब अपने लिविंग रूम में बैठे हैं और अपने मोबाइल में व्हाट्सएप ब्राउज कर रहे हैं तब आपको कान खुले रखने हैं कि टीवी पे क्या चीज़ चल रही है, क्योंकि चीज़ें आपका ब्रेन एक्टिव होता है। आपके कान से जो इन्फॉर्मेशन जा रहा है वो आपको ब्रेन प्रोसेस करता रहेगा, स्टोर करता रहेगा। तो ऐसी कहीं से भी आपने कुछ चीज़ सुनी है तो वो आप कहीं पे बोलने में यूज़ कर सकते हैं। इसका एक सिंपल सा और एक अच्छा सा एग्जाम्पल है, इन्हें काफ़ी प्रसिद्ध राइटर है जिसका नाम है आर एल स्टाइन। इन्होंने कई सारी बुक्स लिखी हो और बच्चों में इनकी बुक्स काफ़ी फेमस, बच्चों के लिए हॉरर स्टोरीज लिखते हैं। इन्होंने एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल दिया था कि मुझे मेरे बुक का एक आइडिया कैसे आया था। मैं एक दिन रास्ते से जा रहा था और सामने से एक छोटा बच्चा उनकी मम्मी के साथ मुझे क्रॉस हुए और वो बच्चा उनकी मम्मी को कह रहा था कि मम्मी आपको पता है आज मेरी स्कूल में हमें क्रेयॉन्स लेके कलर करने का काम दिया और पूरी क्लास में मैं अकेला बच्चा था जिसने वो लाइन के अंदर ही कलर किया, मेरा कलर है ना वो लाइन के बाहर गया ही नहीं। सिर्फ ये कुछ पाँच सेकंड की बात उन्होंने सुन ली। घर पे जाके जब उन्होंने ये बात के बारे में सोचा तो उनके दिमाग में एक कंसेप्ट आया कि मैं एक ऐसी किताब लिखता हूँ, हॉरर किताब बच्चों के लिए, कि जिसमें एक छोटे से बच्चे के पास एक किताब आ जाती है कलरिंग की और उसके अंदर है ना छोटे-छोटे मॉन्स्टर्स होते हैं और उसमें वो बच्चा कलर करता है। पर वो किताब ऐसी है कि अगर कलर आपका लाइन से बाहर गया तो रात को वो मॉन्स्टर जिंदा हो जाएगा। तो यानी कि एक छोटे बच्चे जो उसकी मम्मी के साथ उन्होंने एक अच्छी बात कह रहा था, उससे उनको एक आइडिया मिल गया जो उन्होंने किताब में कन्वर्ट कर दिया। सो दिस इज हाउ, अगर आप कान से अटेंटिव हैं, आप listen, if you are listening very carefully, तो आपको कई सारी बातें मिलती रहेगी जिसको आप कहीं पे यूज़ कर सकते हैं। दूसरा आता है ओ, यानी ऑब्जर्व। आपको देखते रहना है आपके आसपास क्या हो रहा है। न्यूज़ पे आ सकता है, व्हाट्सएप पे आ सकता है, कहीं रोड के ऊपर होर्डिंग लगा हुआ है, रिक्शा के पीछे बैनर लगा हुआ है, ये सब चीज़ें आपको ऑब्जर्व करते रहना है, आपको कंटेंट मिलता रहेगा। तीसरा है read. Read about books, newspaper, blogs, articles, चीज़ें पढ़ते रहिए। यानी इन शॉर्ट आपको इन्फॉर्मेशन डालते रहना है अंदर, कहीं ना कहीं उसका यूज़ हो जाएगा। एंड चौथा है इवैल्यूएट। कहीं पे आपको कोई सिचुएशन मिलती है उसको इवैल्यूएट कीजिए कि ये सिचुएशन हुई किस तरीके से, इसका सोल्यूशन क्या था, कैसे इसका क्या-क्या इसके अंदर फैक्टर्स हुए थे, ये सब चीज़ें, इसका, इससे आपका दिमाग एक्टिव होगा, इन्फॉर्मेशन अंदर जाती रहेगी जिसको आप कहीं पे यूज़ कर सकते हैं। और ख़ास करके ऐसी इम्प्रॉम्प्टू स्पीचेस में जहाँ पे आपका प्रिपरेशन नहीं है, तब जाके ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको याद आएगा और आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
इसका एक सिंपल सा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल जो मैंने अभी किया, जो मैंने आर एल स्टाइन का एग्जाम्पल दिया था, वो मैंने सुना था कहीं पे, जो आज इस वीडियो को शूट करते टाइम मेरे दिमाग में आ गया, जो मैं यूज़ कर पाया। सो सी, इन्फॉर्मेशन जो अंदर जाती है वो वेस्ट कभी नहीं होती है, वो आप कहीं ना कहीं यूज़ कर सकते हैं। The third question is, how do I present in front of an unknown group? यानी कि एक अनजान ग्रुप के सामने आप कैसे प्रेजेंट करेंगे? वेल, मैं ये सजेस्ट करता हूँ कि आप जब ऑडियंस के सामने जाएं उससे पहले आप ऑडियंस को एक बार इवेल्युएट कर लीजिए। You know, आप जब कहीं स्टेज के पीछे से भी ग्रीन रूम में से you know थोड़ा सा दरवाज़ा खोल के एक बार नज़र कर लीजिए कि किस तरीके की ऑडियंस बैठी है, इसमें बच्चे कितने हैं, बड़े कितने हैं, बूढ़े कितने हैं, मेल फीमेल का रेशियो कैसा है, किस तरीके का ऑडियंस है, उनके चेहरे से उनका मूड कैसा लग रहा है, ये सब चीज़ें आप इवेल्युएट कर लीजिए। तो स्टेज पे जाने से पहले है ना, आपको वो अननोन वाली फीलिंग नहीं आएगी, आपको थोड़ा बहुत पता होगा। बाद में थोड़े बहुत से आप बोलते टाइम इवेल्युएट करते करते आप एक फैमिलियरिटी की तरफ जा सकते हैं। सो अननोन ऑडियंस के सामने मत जाइए, एटलीस्ट थोड़ा सा नज़र कर लीजिए कि किस तरीके के लोग आपके सामने बैठे हैं। So the fourth question is, how do I remove stage fright? <laughs> Stage पे बोलने का डर, स्टेज पे प्रेजेंट करने का डर, स्टेज पे नहीं अगर ऑनलाइन में आप कर रहे हैं तो कैमरा के सामने बोलने का डर, ये सब डर को आप कैसे निकालेंगे? वेल, इसका you know कोई लॉजिकल आंसर आपको गूगल पे तो शायद यही मिलेगा कि आप कॉन्फिडेंट रहिए, पर इसका you know कई सारे एक्सरसाइजेज आते हैं जिससे आपको कॉन्फिडेंस मिलता रहे। The best thing that I do is I just close my eyes, I meditate. मैं ऐसे एक मिनट तक ऐसे खड़ा रहता हूँ एंड I imagine मैं मेरी ज़िंदगी का सबसे कॉन्फिडेंट मोमेंट मैं याद करता हूँ। You know it can be जब आप बचपन में वो एक आपने कुछ प्राइज़ जीता था, या फिर जब मैंने you know first attempt में मेरा ड्राइविंग टेस्ट पास किया था। ऐसा कोई भी एक मोमेंट हो सकता है जो आपको कॉन्फिडेंस दे दे। उसको सिर्फ याद कीजिए, वो फील कीजिए उस लेवल का कॉन्फिडेंस, एंड then जब आप स्टेज पे जाते हैं तब आपका एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस होता है जिससे आप एक अच्छे से अपना स्पीच डिलीवर कर सकते हैं। So this is also a probable thing that you can use to get rid of stage fright. इसके अलावा काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, आप म्यूज़िक सुन सकते हैं, ऐसी कई सारी ऑप्शंस होते हैं आपके पास। The fifth question is, how do I make my webinar और digital meeting engaging? Yes, this is a very good question actually, क्योंकि जब से जूम शुरू हुआ है तब से हम लोगों के सामने नहीं हैं, जब से हम लोगों के सामने नहीं हैं तब से हम उनके चेहरे नहीं देख पाते उतने अच्छे तरीके से, तो हम जज नहीं कर पाते कि सामने वाला फील क्या कर रहा है। एंड इसकी वजह से you know मैं एक सिंपल सा आपको क्वेश्चन पूछता हूँ, आप में से कितने लोगों ने जिस जिन्होंने कहीं पे भी पब्लिक के सामने कोई भी स्पीच दी है या प्रेजेंट किया है, उन्होंने ये प्रॉब्लम फेस किया है कि आपने कहीं पे कुछ जोक बोला और सामने से सिर्फ आधे लोग ही हंसे, आधे लोग नहीं हंसे?
सी, ये मैंने अभी जो आपके साथ किया, this is called audience engagement. कुछ नहीं तो ऐसे क्वेश्चंस पूछते रहिए जिनसे आप हैंड रेज करवा सके। आप में से कितने लोगों को अभी खाना खाना है? आप में से कितने लोगों को अभी लंच ब्रेक चाहिए? आप में से कितने लोग हैं जो व्हाट्सएप यूज करते हैं? आप में से कितने लोग हैं जिनके इंस्टाग्राम पे 1000 से कम फॉलोअर्स हैं? सी, ऐसे क्वेश्चंस, ऑडियंस कुछ नहीं तो एंगेज रहेगी, कोई ना कोई तरीके से आपको रिस्पॉन्ड करती रहेगी। And hand raise questions are the easiest form of engagement. इससे ईजी एंगेजमेंट का कोई तरीका नहीं है, क्योंकि क्लैप्स के लिए तो आपको थोड़ा काम करना पड़ता है, हैंड रेज में तो आप पूछेंगे तो रिस्पॉन्स तो आने वाला ही है। So this is the best form of engagement, चाहे डिजिटल हो चाहे फिजिकल हो। फिजिकल में भी आप ये कह सकते हैं, डिजिटल में आप ये कह सकते हैं कि जो जो लोग मेरी बात से सहमत हैं वो चैट बॉक्स में आई लिखिए। See, this is also a form of customer या audience engagement. So this all things can be used. The sixth question is, do public speaking classes work? Okay, yes, public speaking एक स्किल है। ये ऐसा नहीं है कि मैं, अ, जब पैदा हुआ तब मैं एक अच्छा public speaker था, नहीं, ये एक ऐसी स्किल है जो ओवर द टाइम आप सीखते हैं। और जब ऐसी स्किल को आप सीखते हैं तो आप जब खुद मेहनत करते हैं, यानी कि ट्रायल एंड एरर मेथड से करते हैं, तो टाइम ज़्यादा जाता है। यस, ऑफकोर्स आपके पास अगर 30-40 साल हैं इस स्किल को डेवलप करने के लिए तो आप trial and error method use कर सकते हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि आपको इमीडिएट आपको इसका स्किल का ग्रोथ मिल जाए तो आपको ऑफकोर्स कोई ना कोई क्लास या एक स्ट्रक्चर्ड गाइडेंस वाले कोर्स में आपको ज्वाइन करना चाहिए। क्योंकि एक सिंपल सा कंसेप्ट है, मैं आपके स्क्रीन के ऊपर अभी आपको एक ग्राफ दिख रहा होगा। अब ये ग्राफ है लर्निंग और टाइम का ग्राफ। अगर आप खुद करते रहते हैं ना तो आप देखिए कि लर्निंग का आपका जो ग्राफ है ना वो लंबा चल रहा है, यानी कि आप सीख कम रहे हैं और टाइम ज़्यादा जा रहा है। पर जब आप एक स्ट्रक्चर्ड गाइडेंस में आते हैं ना तो टाइम काफ़ी कम हो जाता है और आप सीख ज़्यादा रहे हैं और टाइम कम जा रहा है। See, this is the difference between doing it yourself and doing it in a structured and guided way. तो इसीलिए कहा जाता है कि यू नो आप सब्जेक्ट मैटर के एक्सपर्ट्स के पास जाइए जो आपको गाइड कर सके एंड आपको वो एक सही रास्ते में पॉइंट आउट कर सके कि नहीं आप यहाँ पे गलत कर रहे हैं, ये सही तरीका है। ये सब चीज़ें आपको एक गाइडेंस के थ्रू ही मिल सकता है। So this is a very important thing कि आपको यू नो एक कोर्स में ही एनरोल करना चाहिए, क्योंकि इसी से आप जल्दी से ये स्किल को पा सकेंगे। So the seventh question is, which is the best way to improve public speaking skills? Practice. जैसे मैंने कहा, it is a skill. See, आप गाड़ी जब सीख रहे थे, टू व्हीलर जब सीख रहे थे, साइकिल जब सीख रहे थे, तो आप कभी पहले पैडल पे या फिर पहले जब आपने एक्सेलेरेटर दिया तो आप सीधा नहीं चला रहे थे।
You needed guidance. आपके पीछे आपके पेरेंट्स वो कैरियर पकड़ के चल रहे थे, राइट? एंड एक पॉइंट के बाद जब आपने थोड़ा चला लिया, उसके बाद वो कैरियर उन्होंने छोड़ दिया, तब आप सीधा चला रहे थे। See ultimately it is all about आपके मसल मेमोरी में वो चीज़ें कब आती है, इट कम्स थ्रू प्रैक्टिस। आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा बोलेंगे, उतना ज़्यादा आप उसमें प्रोफेशनल बनते जाएंगे। इसके प्रैक्टिस करने का तरीका ये है कि यू नो आप कभी भी you know when you start your day you can do one easy thing which is called vlogging. ठीक है, आप कैमरा शुरू कीजिए and just record yourself and आप दिन के बारे में बताइए। जैसे when I am waking up, hello everyone, I just woke up and आज का मेरा ये प्लान है, मैं ये ये चीज़ें करने वाला हूँ एंड uh, आज मैं ये खाने वाला हूँ, एग्जाम्पल एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये किसी को दिखाना नहीं है, this is just for yourself. You are getting used to speaking in front of a camera. ठीक है, तो this is just for yourself and your practice. ये आप एक ईजी चीज़ कर सकते हैं to get used to speaking. The another easy thing that you can do is you can start speaking in front of a mirror. आप आईने में खुद को देख के बोलिए। Ultimately it is all about speaking. आप जितना बोलेंगे उतना आपका ये मसल बोलने के लिए कंफर्टेबल होता जाएगा एंड जितना आप यहाँ से कंफर्टेबल होंगे उतना आप यहाँ से कंफर्टेबल होंगे, क्योंकि जब आप यहाँ से अनकंफर्टेबल है तब यहाँ से क्या आता है, आ, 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 ये चीज़ें होती है। सो आप यहाँ से और यहाँ से जब कंफर्टेबल हो जाएंगे तब आपका वो ऑटोमेटिकली स्मूथ चीज़ें होने लगेंगी। And there is one one very simple logic friends, there is no transformation without a transaction. आपको अगर खुद की public speaking skills में ट्रांसफॉर्मेशन लाना है तो आपको ट्रांजैक्शन करना पड़ेगा। Transaction in terms of your time invested, transaction in terms of the money you invest behind skills, skill development courses, behind learning these skills. ये सब चीज़ें आपको इसके पीछे अपना पूरा यू नो जी जान लगा के आपको ये चीज़ें सीखनी पड़ेगी, तब जाके अल्टीमेटली आप एक प्रोफेशनल public speaker बन पाएंगे। उसके अलावा कोई ट्रांजैक्शन करने के अलावा आप ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेक्ट करेंगे तो ये चीज़ें नहीं होने वाली है। एंड फॉर दैट इटसेल्फ, जो मैंने पहले भी कहा था, you need structured guidance. So the eighth question is, is dressing important while addressing an audience? Yes, जो दिखता है वही बिकता है। The first impression is the last impression. ये सब चीज़ें हमने काफ़ी बार सुनी है एंड दैट प्रूव्स कि आप जो कपड़े पहन के ऑडियंस के सामने जाते हैं, आप जैसे दिख रहे हैं ऑडियंस के सामने जाने के समय पे, ये सब चीज़ें मैटर करती है, क्योंकि सबसे पहली चीज़ जो ऑडियंस आपको देख के चेक करती है वो आपका लुक्स है, आप कैसे दिख रहे हैं, आपके कपड़े कैसे हैं, आप कैसे चल रहे हैं, ये सब चीज़ें सबसे पहले इवेल्युएट होती है। आप क्या बोलने वाले हैं, कैसे बोलने वाले हैं, ये सब चीज़ें बाद में आती है। So the first thing, dressing is very important. आप जो कपड़े पहन के जाते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस पर कुछ लोग कहेंगे कि नहीं, कपड़े थोड़ी इंपॉर्टेंट है। आज स्टीव जॉब्स को देख लो, मार्क ज़करबर्ग को देख लो, भाई if you are even 2% of what Mark Zuckerberg is, आप मत पहनो अच्छे कपड़े।
If it is not the case, आप पहनिए अच्छे कपड़े, क्योंकि उसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। The way you dress is the way you impress, as simple as that. The question number 9 is, does public speaking help in your profession और business? Yes, of course. Public speaking का मतलब ये नहीं है कि आप पब्लिक के सामने ही बोल रहे हैं। आपका public speaking skill जितना अच्छा होगा उतना ही आपका वन टू वन कम्युनिकेशन अच्छा होगा। आज अगर मैं एक अच्छा public speaker हूँ तो मैं जब मेरे बिजनेस क्लाइंट के साथ, मेरे बिजनेस कस्टमर के साथ मैं जब वन टू वन बैठा हूँ तो भी मैं अच्छे से बोल पाऊँगा, क्योंकि मेरा ये मसल पावरफुल है। मैं मेरे पिच को कंट्रोल कर पाऊँगा, मैं मेरी टोन को कंट्रोल कर पाऊँगा, मैं उनके चेहरे को देख के मैं उनकी फीलिंग्स इवैल्यूएट कर पाऊँगा। ये सब चीज़ें मैं तभी कर पाऊँगा जब मेरे public speaking और कम्युनिकेशन skills पावरफुल हैं। सो इट डजेंट मैटर कि आपका 10 का ऑडियंस है या 10,000 का ऑडियंस है, public speaking always helps. And the last question number 10 is, public speaking is not important for students, is it? I would disagree. Public speaking is very much important for students, क्योंकि आप जब ऐसी यंग एज से ही आप जब public speaking सीखना शुरू कर देंगे तो जब आप, आप अपना करियर शुरू करेंगे तब आप बाकी के लोगों से ऑलरेडी एक स्टेप आगे बढ़ चुके होंगे। क्योंकि आज आप देखिए दुनिया की जितनी भी बड़ी कंपनीज है, be it Facebook, Mark Zuckerberg, be it Google, Sergey Brin and Larry Page, आज हर एक इंसान जब ये कंपनी शुरू करता है they were somewhere near the student age, early twenties या ऐसी एज पे ही वो लोग ये कंसेप्ट शुरू करते हैं। तो जब आप ये जल्दी सीखेंगे तो आप जब यू नो पहला इंटरव्यू भी देने के लिए जाएंगे ना, तो इंटरव्यूअर जब अंदर से 10 लोग बैठे हैं उनमें देखेगा और बीच में आपको देखेगा ना, जिसका ग्रूमिंग ऑन पॉइंट है, जिसका ड्रेसिंग ऑन पॉइंट है, और जब वो खड़ा होके चलते हुए आ रहा है तब उसके चलने का ढंग एकदम ऑन पॉइंट है, जब वो बात कर रहा है तब उसका टोनालिटी, उसका कॉन्फिडेंस ऑन पॉइंट है, वो जो बात कर रहा है उस सब्जेक्ट का क्लैरिटी ऑन पॉइंट है, तब आपका सिलेक्ट होने के पॉसिबिलिटी बढ़ जाते हैं। तो be it a business, be it a job, आप, आप एज अ स्टूडेंट आपका जो भी करियर का प्लान है, it is very much important कि आप public speaking skills सीखें, क्योंकि जैसे मैंने कहा it is also important for one to one communication as well as presentation. तो हर एक जगह पे जब आपको ये स्किल्स काम में आते हैं तो इट इज़ यूजफुल कि आप यंग एज से ये सीखना शुरू कर दें। सो, ये 10 क्वेश्चंस थे जो गूगल पे मैंने देखे कि लोग सबसे ज़्यादा पूछ रहे हैं, एंड I thought कि मैं आपको इसके एग्जैक्ट एंड स्पॉट ऑन जवाब दे दूं, क्योंकि मैं पिछले कई सालों से मैं इस फील्ड में हूँ, मैं पिछले ट्रेनिंग इंडस्ट्री में तो मैं पिछले 5 साल से हूँ, एंड मैंने अब तक 60,000 मिनट का वीडियो कंटेंट प्रिपेयर करवाया है मेरी नज़रों के सामने, तो मुझे पता है कि कहाँ पे कौन सी गलती हो सकती है, एंड मैं आपको इसीलिए सही तरीके से गाइड कर सकता हूँ क्योंकि मैं ये डे इन डे आउट करता रहता हूँ।
एंड दोस्तों, इसके साथ ही मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ कि मैं मेरे छः दिन के वर्कशॉप के साथ भी आ रहा हूँ, जिसका नाम है high income public speaking secrets. जो छः दिन के वर्कशॉप के बाद आप कोई स्टूडेंट, बिजनेसमैन या कोई भी प्रोफेशन में है, आप एक अल्टीमेट पब्लिक स्पीकर में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं, जिसके पास एक पावरफुल पर्सनालिटी और अल्टीमेट कम्युनिकेशन स्किल्स हैं। तो दोस्तों, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसे चेकआउट कीजिए, जिसके अंदर मेरे वर्कशॉप की आपको बाकी के डिटेल्स भी मिलेंगी। एंड uh, मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप ये यूट्यूब चैनल को, GuniGuru की यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आप रेगुलरली ऐसे कई सारे वर्कशॉप्स, वीडियोस, फ्री कंटेंट, ये सब चीज़ों के साथ आप अवेलेबल हो जाएं। एंड मैं चाहता हूं बेल नोटिफिकेशन भी आप ऑन कर दीजिए, तो क्या है जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाए। Thank you so much for watching this video friends. Stay home, stay safe.